मैं अरविंद केजरीवाल एंड कंपनी और पूरे इंडिया अलायंस को कहना चाहता हूं।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. आखिरकार अरविंद केजरीवाल ने वो दांव चल ही दिया जो भारतीय जनता पार्टी के लिए मुसीबत बन गया है कि कौन बनने जा रहा है प्रधानमंत्री। और जिस केजरीवाल को सीधे मुंह जवाब तक नहीं देती थी भारतीय जनता पार्टी, उन्हें संबोधित करना पड़ा है अमित शाह को नाम लेकर, अरविंद केजरीवाल का नाम लेकर और इंडिया गठबंधन को संबोधित करना पड़ा है कि आप जो कह रहे हो कि 75 साल के होने के बाद नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नहीं रहेंगे, तो बताओ आपका प्रधानमंत्री कौन है, और अमित शाह को प्रधानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे हैं। ये अरविंद केजरीवाल ने जेल से निकलने के बाद जो उन्होंने पहली सभा की उसमें यह कहा और इसने पूरे भारतीय जनता पार्टी को चकरघिन्नी की तरह नचा दिया। जरा अरविंद केजरीवाल को सुन लीजिए कि उन्होंने क्या कहा अमित शाह के प्रधानमंत्री बनने पर और 75 साल पर।
मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे हैं। बीजेपी के अंदर मोदी जी ने 2014 में मोदी जी ने खुद ने रूल बनाया था कि बीजेपी के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा।
इसके बाद भारतीय जनता पार्टी में हंगामा मच गया, बैठक पर बैठक होने लगी, क्योंकि ऐसे तो सोचा ही नहीं था कि मोदी ही प्रधानमंत्री नहीं बनने जा रहे हैं। ये नैरेटिव में किसी तरीके से आ जाएगा और भारतीय जनता पार्टी का नहीं, खुद मोदी का बनाया हुआ कानून इसमें फंदा बन जाएगा। क्योंकि नरेंद्र मोदी जब प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने एक एक करके चुन चुन के उन तमाम नेताओं को उम्र के आधार पर ठिकाने लगाया जो कभी ना कभी उनके खिलाफ रहे थे। और सबसे पहले ठिकाने लगाया बुजुर्ग लाल कृष्ण आडवाणी को, उसके बाद ठिकाने लगाया मुरली मनोहर जोशी को, ठिकाने लगाया आ, क्या कहते हैं लालजी टंडन, कलराज मिश्रा को, कई दिवंगत हो गए। तो इस तरीके से फील्डिंग सजाई नरेंद्र मोदी ने कि उनके विरोधी बचे ही नहीं, तो उम्र का हवाला दिया और यह कहा कि 75 साल के लोग जो हैं वो हमारे मार्गदर्शक मंडल में। अब नरेंद्र मोदी की उम्र हो गई है 74 साल, अगले साल वो हो जाएंगे 75 साल के। तो अरविंद केजरीवाल ने कहा कि भाई आप बताओ कि आपका प्रधानमंत्री कौन होगा, और नरेंद्र मोदी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे हैं, वो वोट मांग रहे हैं अमित शाह के लिए, और वो निपटाएंगे अमित शाह को प्रधानमंत्री बन-, बनाने के लिए बहुत सारे लोगों को, और उसमें सबसे ऊपर नाम है योगी आदित्यनाथ का। वो रमन सिंह को निपटा चुके, वो शिवराज सिंह चौहान को निपटा चुके, वो राजस्थान में वसुंधरा राजे को निपटा चुके, हरियाणा में मनोहर लाल खट्टर को निपटा चुके, और अब योगी आदित्यनाथ को उत्तर प्रदेश में निपटाकर, और अगर बहुमत जैसी कोई चीज आई तो नरेंद्र मोदी बना देंगे प्रधानमंत्री अमित शाह को, और सारा खेल इसी के लिए रचा। अब मचा हंगामा, अमित शाह को सामने आना पड़ा कि भैया ऐसा नहीं होने जा रहा है, सफाई देनी पड़ी और सफाई में यह कहना पड़ा कि ऐसा भारतीय जनता पार्टी के संविधान में नहीं लिखा है, आप लोग निश्चिंत रहिए, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनेंगे और पांच साल का कार्यकाल भी पूरा करेंगे। जरा सफाई सुनिए और उस सफाई में अमित शाह की और भाजपा की बेचैनी देखिए।
मोदी जी 75 साल के हो जाए, इससे आपको आनंदित होने की जरूरत नहीं है। ये भारतीय जनता पार्टी के संविधान में कहीं नहीं लिखा है। मोदी जी ही ये टर्म पूरी करेंगे और मोदी जी ही आगे देश का नेतृत्व करते रहेंगे। इसमें भारतीय जनता पार्टी में कोई कंफ्यूजन नहीं है।
अब जो ये लाइन थी कि भाजपा के संविधान में कहीं नहीं लिखा हुआ है, ये लाइन आम आदमी पार्टी ने पकड़ ली। यह मुसीबत बन गया फिर से भारतीय जनता पार्टी के लिए कि जब भारतीय जनता पार्टी के संविधान में कहीं लिखा ही नहीं है कि 75 साल से ज्यादा उम्र के लोगों को ठिकाने लगा दिया जाएगा, तो आपने कैसे ठिकाने लगा दिया लाल कृष्ण आडवाणी को, कैसे ठिकाने लगा दिया मुरली मनोहर जोशी को, कैसे ठिकाने लगा दिया वसुंधरा राजे को, कैसे ठिकाने लगा दिया शिवराज सिंह चौहान को, कैसे ठिकाने लगा दिया सुमित्रा महाजन को, और कई लाइन में लगा दिया आपने उम्र के नाम पर, कुछ तो कम उम्र के लोग भी। इसी तरीके से बहुत सारे लोग बरेली की सीट पर हंगामा मचा हुआ है। तो ये आम आदमी पार्टी ने पकड़ लिया और संजय सिंह ने यह कहा कि ये 75 साल वाला अगर नियम मोदी जी पर लागू नहीं होता है तो फिर यह कानून मोदी जी ने दूसरों पर कैसे लागू किया, आपको इसका जवाब देना पड़ेगा। और नहीं, मोदी जी पर अगर लागू नहीं होता तो इसका मतलब साफ हो जाता है कि ये सत्ता के लालची हैं और नरेंद्र मोदी सत्ता से चिपके रहने के लिए कोई भी कानून बना सकते हैं और अपना ही बनाया हुआ कानून बिगाड़ सकते हैं। उन्होंने कहा कि केजरीवाल के जायज सवाल पर भाजपा बौखला गई है। संजय सिंह ने कहा कि एक भी गारंटी अभी पूरी नहीं की, वो तो यही कह रहे हैं मोदी की गारंटी है, पहले ये तो बताओ कि आप जब प्रधानमंत्री ही बनने नहीं जा रहे हो तो गारंटी पूरी कौन करेगा? अमित शाह पूरी करेंगे। अमित शाह के लिए वोट मांग रहे हैं नरेंद्र मोदी। और अमित शाह के बयान से साफ हो जाता है कि मोदी जी के सिद्धांतों, उसूलों, विचारों, उनकी बात, उनकी सोच का कोई मतलब नहीं। जरा एक बार फिर से सुनिए संविधान वाली बात कि क्या कहा अमित शाह ने भाजपा के संविधान पर।
ये भारतीय जनता पार्टी के संविधान में कहीं नहीं लिखा है।
अब यह बात हवा में उड़ गई है कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनेंगे कि नहीं बनेंगे अगर भाजपा बहुमत में आई तो।
और अगर बनेंगे तो कितने समय के लिए बनेंगे? क्या सचमुच में योगी आदित्यनाथ को हटा दिया जाएगा उत्तर प्रदेश की कुर्सी के मुख्य मुख्यमंत्री की कुर्सी से? ये सारे सवाल जो हैं इस समय हवा में उड़ गए हैं। और इसी बीच आप देखिए कि आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल का बयान आया, उससे एक दिन पहले राहुल गांधी का बयान आता है और वो बयान बड़ा महत्वपूर्ण है, उस पर गौर किए जाने की जरूरत है। वो कहते हैं कि नरेंद्र मोदी दरअसल राजा हैं, बादशाह हैं, शहजादे वो हमेशा कहते हैं राहुल गांधी को, लेकिन राहुल गांधी ने कहा कि ये तो राजा हैं, बादशाह हैं, इनके लिए संविधान का, लोकतंत्र का, नैतिकता का, नीतियों का, लोकतांत्रिक तकाजों का कोई महत्व नहीं है। वो हर चीज को कठपुतली की तरह नचाना चाहते हैं अपने फायदे में। तो राहुल गांधी ने घेरेबंदी कर दी, अरविंद केजरीवाल ने घेरेबंदी कर दी, संजय सिंह ने घेराबंदी कर दी और अमित शाह सफाई देते फिर रहे हैं। जरा राहुल गांधी का वो बयान सुनिए जिसमें वो कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी दरअसल इस देश के बादशाह की तरह व्यवहार कर रहे हैं।
मोदी जी प्राइम मिनिस्टर नहीं है, मोदी जी राजा हैं। उनको कुछ लेना देना नहीं, कैबिनेट से कुछ लेना देना नहीं, पार्लियामेंट से कुछ लेना देना नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन से कुछ लेना देना नहीं। 21वीं सदी के वो राजा हैं। जो दो तीन फाइनेंसियर्स हैं वो राजा का पूरा टेंपो वाले वो।
तो कहानी कुल मिलाकर यह है कि भाजपा और नरेंद्र मोदी अपने ही बुने हुए जाल में फंस गए हैं, जिस जाल में फंसाकर उसने अपने बड़े बुजुर्गों को हटाया, ठिकाने लगाया, हटाना भी सही शब्द नहीं है, ठिकाने लगाया और बड़ा दुखी करके ठिकाने लगाया। अब वही नरेंद्र मोदी के अपने मत्थे पड़ गया है कि मोदी जी बताइए, ये 75 साल वाला जो आपने कानून दूसरों के लिए बनाया था वो आप पर लागू होता है या नहीं, और अगर आप पर लागू नहीं होता है तो आपको सत्ता का लालची क्यों ना माना जाए, क्यों ना माना जाए कि आप किसी भी तरीके से चिपके रहना चाहते हैं कुर्सी से। और जो आदमी अपनी ही बात से मुकर सकता है, और केवल मुकर नहीं सकता है, मुकरने का ऐलान कर सकता है, तो वो संविधान की कितनी कद्र करेगा, वो लोकतंत्र की कितनी कद्र करेगा, वो जनता की कितनी कद्र करेगा। ये सारे सवाल हवा में हैं। तो भाजपा उलझ गई है। अरविंद केजरीवाल के बाहर आने से माहौल बड़ी तेजी से बदला है और भाजपा के लिए जवाब देना जरा मुश्किल हो रहा है, क्योंकि यही वो फ्रंट था जिससे वो बचना चाहती थी। अगर अरविंद केजरीवाल गुजरात चुनाव से पहले आ गए होते तो शायद हालात कुछ और पहले बदल जाते, लेकिन केजरीवाल के अभी भी बाहर आने के बाद से भाजपा जो है वो बहुत फंसा हुआ महसूस करने लगी है। लेकिन क्या इससे वोट भी प्रभावित होगा? क्या नरेंद्र मोदी को लेकर जो कंफ्यूजन फैला है, जिसको कंफ्यूजन खुद अमित शाह कह रहे हैं कि कंफ्यूजन तो फैल गया है, वो मोदी के खिलाफ जाएगा, भाजपा के खिलाफ जाएगा? क्या इससे इंडिया गठबंधन के पक्ष में कोई गोलबंदी होगी? वोटर क्या राहुल गांधी, अरविंद केजरीवाल, तेजस्वी यादव, अखिलेश यादव, ममता बनर्जी, स्टालिन ऐसे नेताओं की तरफ मुड़ेगा? ये सारे सवाल हैं और अभी चुनाव बाकी है चार चरणों के, आधा ही चुनाव हुआ है, आधा चुनाव बचा हुआ है और आधे चुनाव से पहले ये उड़ जाना कि मोदी पीएम नहीं बनने जा रहे हैं और अपने ही बनाए हुए नियम कायदे के हिसाब से नहीं बनने जा रहे हैं और नहीं तो उनको सत्ता का लालची माना जाए, ये भाजपा के लिए मुसीबत बन गया है। आप भी जरा सोचिए और नजर रखिए कि आने वाले दिनों में राजनीति कौन सा करवट लेती है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारा ट्विटर हैंडल Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।